हेलो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं साइन ऑफ Trigonometrical function, त्रिकोणमिति फलन के चिन्ह। देखिए, जैसे हमने zero degree, sixty degree, thirty degree, forty five, ninety, इनकी साइन कॉस टेन की वैल्यू पढ़ी है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, higher angles आ जाते हैं, हमको वन एट्टी से बड़े एंगल आ गए, नाइन्टी से बड़े आ गए, नेगेटिव एंगल आ गए, तो इनको हम कैसे टैकल करें और कैसे वैल्यू निकालें। तो हम जीरो से तीन सौ साठ तक एक सिस्टम बनाया हुआ है, इसको मैंने चार भागों में ब्रेक किया है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। चूंकि ये एक भाग एक चौथाई भाग है, इसको क्वाड्रेंट कहते हैं, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है और सेकंड क्वाड्रेंट यानी हिंदी में इसको चतुर्थांश कहा जाता है, सब में नहीं लिखूंगा मैं, चतुर्थांश। ये प्रथम चतुर्थांश है, सेकंड चतुर्थ, चतुर्थ अंश, चौथा अंश पूरे का वन बाई फोर। ठीक है, देखिए जब हम एंगल बनाते हैं तो हमने पहले बता दिया है कि एंगल जब भी एंटी क्लॉकवाइज बनेगा तो पॉजिटिव एंगल होगा और जब क्लॉकवाइज बनेगा तो निगेटिव एंगल होगा। क्लॉकवाइज एंगल निगेटिव होता है और एंटी क्लॉकवाइज एंगल पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो जब हम जीरो से नाइंटी तक पहुंचेंगे तो हम कहां तक रहेंगे, फर्स्ट में रहेंगे। नाइंटी से थोड़ा सी बड़े हो गए, बड़ी वैल्यू ले ली, तो नाइंटी से वन एटी तक, ये जो पाई लिखा है पाई बाई टू रेडियन में है नाइंटी डिग्री, ये वाली लाइन पाई वाली है भाई, ये लाइन जीरो डिग्री की है या टू पाई की भी है, ये नाइंटी की है, ये वन एट्टी की है, ये टू सेवेंटी की है, और ये फिर जब लौट के हम आएंगे तो तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा, थ्री सिक्सटी हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहां पर क्या होता है, याद कर लीजिएगा, ए एस टी सी, इनका फुल फॉर्म अपने हिसाब से बना सकते हैं। जनरली जो बताया जाता है वो बताया जाता है एड शुगर टू कॉफी। जो ए एस टी सी का फुल फॉर्म बताया जाता है, ए एस टी सी का, वो हो जाता है एड शुगर टू कॉफी, ये बताया जाता है। ये हम भी बता रहे हैं ए एस टी सी। ए का मतलब यहां पर है कि ऑल, ऑल पॉजिटिव, मतलब यहां पर जितने भी Trigonometrical function होते हैं, साइन कॉस छह होते हैं, साइन कॉस टेन तीन होते हैं, फिर साइन का उल्टा एक कॉसेक होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है, छह होते हैं। तो इस क्वाड्रेंट में जो भी एंगल होगा जीरो से नाइंटी के बीच में, ये सब पॉजिटिव होंगे। एस का मतलब यहां साइन होता है, और साइन का उल्टा कॉसेक यहां पर पॉजिटिव होता है और रेस्ट निगेटिव होते हैं, ये दो पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। टी का मतलब यहां टेन होता है और टेन का उल्टा कॉट होता है, यहां पर ये पॉजिटिव होते हैं और सब निगेटिव होते हैं। और सी का मतलब यहां कॉस होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, ये पॉजिटिव होते हैं और सब निगेटिव होते हैं। और क्यों होते हैं ये अभी हम बताएंगे, लास्ट में बताएंगे, ठीक है। देखिए फिर ये 90 तक, ये 90 से 180 तक, ये 180 से 270 तक, ये 270 से 360 तक। अब यहां पर हम कुछ फार्मूले डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर एंगल 90 से छोटा हो, यानी 90 माइनस थीटा, 90 से बड़ा हो 90 प्लस थीटा, तो कैसे अप्लाई करेंगे। देखो पहले तो समझ लीजिएगा, ये जो 90 की लाइन है, ये जो लाइन है, इसमें एंगल जो भी आएगा इसका प्लस करोगे या इसमें माइनस करोगे वो चेंज हो जाएंगे। जैसे जो 90 वाले फार्मूले हैं या जो 270 वाले फार्मूले हैं उसमें चेंज होना है। क्यों? क्योंकि 90 वाले जो एंगल्स हैं वो इस लाइन के अलोंग आते हैं। अभी हम बताएंगे कैसे आएंगे, ये चेंज होंगे कैसे। 90 वाले जितने फार्मूले होंगे या 270 वाले, वो साइन और कॉस का म्यूचुअल चेंज होता है, यानी साइन को चेंज कॉस में होगा, कॉस का चेंज साइन में होगा, पहली बात। और टेन और कॉट का चेंज होता है आपस में, ठीक है। और सेक और कॉसेक का चेंज होता है आपस में। ये 90 और 270 वाले फार्मूले चेंज होते हैं, यानी 90 प्लस थीटा हो चाहे 90 माइनस थीटा हो, 270 प्लस थीटा हो चाहे 270 माइनस थीटा हो, ये कन्वर्जन होता है, इन्हें याद कर लीजिए, ठीक है, बस इतना याद करना है। इसके बाद 180 वाले फार्मूले, 360 वाले फार्मूले एंगल निगेटिव होंगे, वो सब इस लाइन के अलांग आते हैं। देखो 180 इसी लाइन में आ रहा है, 270 इसी में आ रहा है, 360 इसी में आ रहा है, तो ये चेंज नहीं होंगे। इसमें आपस में साइन साइन में रहेगा, कॉस कॉस में रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो पहले तो आपको याद करना है कि चेंज किस में होना है, किस क्वाड्रेंट में साइन किसका पॉजिटिव होता है किसका निगेटिव होता है, ठीक है। ये अगर दिमाग में आ जाएगा तो आप इसके फार्मूले इजीली बना सकते हैं, ठीक है। अब हम फार्मूले डिस्कस करने जा रहे हैं, उन्हें आपको रटना नहीं पड़ेगा, केवल ये कन्वर्जन आपको दिमाग में याद करना है। हाँ, ये जो ए एस टी सी हमने लिखा है ये प्लस क्यों होते हैं ये अभी हम बाद में बताएंगे, ठीक है, समझिएगा। पहले हम फॉर्मूला लिखने जा रहे हैं 90 माइनस थीटा का। पहला फार्मूला हम लिखने जा रहे हैं 90 माइनस थीटा का। Sine 90 minus theta, cos 90 minus theta सब में लिखेंगे। ये फॉर्मूला आपने नाइन्थ में भी पढ़ा है, ठीक है। देखिए पहले साइन 90 माइनस थीटा, Cos 90 minus theta, tan 90 minus theta, cot 90 minus theta, sec 90 minus theta and cosec 90 minus theta. देखिए फार्मूले याद करने का मैं तरीका आपको बता रहा हूं। ये 90 माइनस वाले फार्मूले हैं। तो पहले तो आप अपने आप से क्वेश्चनिंग करिए कि 90 वाले जो फार्मूले हैं वो चेंज किसमें होते हैं। तो आपने कहा भाई साइन चेंज होता है कॉस में, हम पढ़ चुके हैं। कॉस चेंज होता है साइन थीटा में, हम पढ़ चुके हैं। टेन होता है कॉट में, ये याद करना पड़ेगा। कॉट होता है टेन में, सेक होता है कॉसेक थीटा में और कॉसेक होता है सेक थीटा में। हो गया कन्वर्जन। तो पहला तो इतना दिमाग लगाया आपने, ये पहले से आपको मालूम हो गया। अब 90 माइनस जो एंगल होता है वो किस क्वाड्रेंट में होता है? देखिए एंगल इस लाइन से नापते हैं, यहां से यहां तक एंगल 90 होता है। अगर इससे थोड़ा भी कम कर दोगे तो आप कहां रहोगे? फर्स्ट में, वहां ऑल पॉजिटिव होते हैं तो सभी पॉजिटिव होंगे। ठीक है, तो ये पहला फॉर्मूला हो गया 90 माइनस थीटा का। ठीक है, दूसरा फॉर्मूला देखिए बी, ये 90 प्लस वाला हो गया। आपको तो बाद में लिखना पड़ेगा, हम तो इसी में चेंज चेक कर लेंगे। हमने सबको प्लस लगा दिया, अब ये बन गया 90 प्लस थीटा। किसमें चेंज होंगे? हमने कहा भाई 90 वाले चेंज तो वैसे ही होंगे, तो चेंज तो वैसे ही हो गए। 90 प्लस का मतलब क्या होता है? 90 में कुछ भी प्लस करोगे कहां पहुंच जाओगे? सेकंड में। सेकंड में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होते हैं, जिसका फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं उसकी मैं बात कर रहा हूं, यहां मत चेक करिएगा। इसका फार्मूला लग रहा है साइन का, ये प्लस में आएगा, ये कॉसेक है, ये प्लस में आएगा और सब निगेटिव होते हैं। तो सबसे पहले जैसे 90 प्लस आया, आपने दिमाग में क्या लगाया कि ये चेंज किसमें होंगे, ये हमको मालूम है। फिर किस क्वाड्रेंट में होंगे? सेकंड में, और वहां कौन पॉजिटिव कौन निगेटिव होता है। तो ए एस टी सी से हमने पकड़ लिया कि एस मतलब साइन, साइन का उल्टा कॉसेक पॉजिटिव, ये वाला जिसका फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, और सब निगेटिव। अच्छा, इसको अप्लाई कैसे करें? जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया कि मुझे कॉस 120 डिग्री की वैल्यू चाहिए। अब प्रॉब्लम भाई हमने तो 90 तक पढ़ा है, तो हम लिख सकते हैं इसको 90 प्लस 30। तो ज-, ये अगर हम देखें तो 120 लिखा हुआ है, और जब 90 प्लस 30 लिखा तो 90 प्लस थीटा, थीटा यहां क्या हो गया 30। तो कॉस 90 प्लस थीटा चेंज किसमें होगा? हमने पहले तो अपने आप से क्वेश्चनिंग की चेंज किसमें होगा, तो हमने कहा ये साइन में चेंज होगा, साइन 30।
अब 90 प्लस कहां पे होंगे? सेकेंड में। सेकेंड में कॉस क्या होता है? निगेटिव। ये साइन ना देखिएगा जिसका फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, ये माइनस। अब माइनस साइन 30 की वैल्यू वन बाई टू होती है, ये इसको अप्लाई करने का मेथड होता है। तो ये हो गया आपका 90 प्लस का फार्मूला। अब बात करते हैं 180 माइनस थीटा। 180 हमने भी बताया है कि अपने आप में चेंज होता है। 180 कौन सी लाइन है? ये लेटी हुई लाइन। अब लेटा हुआ आदमी चेंज नहीं करता, अपना चुपचाप आराम किया करता है, ये आराम किया करती है, तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा है। देखिए अगला हम बताने जा रहे हैं 180 माइनस थीटा, सी 180 minus theta, sine 180 minus theta, cos 180 minus theta, tan 180 minus theta, cot 180 minus theta, sec 180 minus theta, cosec 180 minus theta. Change किसमें होगा? पहला क्वेश्चन चेंज किसमें होगा? डायरेक्ट प्लस माइनस मत याद करिएगा। आपने कहा ये अपने आप में चेंज होगा, क्योंकि 180 ये वाली लाइन होती है, इस वाले लाइन वाले कोई भी एंगल चेंज नहीं होते। कॉस किसमें होगा? कॉस में होगा। टेन किसमें बदलेगा? टेन में ही रहेगा। कॉट किसमें बदलेगा? कॉट में ही रहेगा। सेक किसमें बदलेगा? सेक में ही रहेगा। कॉसेक किसमें बदलेगा? कॉसेक में ही रहेगा। अब देखिए 180 यहां से लेकर के यहां तक एंगल होता है, उसमें कुछ माइनस कर दोगे तो आप सेकेंड में रहोगे, आगे तो बढ़ नहीं सकते, माइनस उल्टा होता है। तो वहां साइन और कॉसेक, साइन और कॉसेक ये पॉजिटिव होते हैं और सब निगेटिव होते हैं। अप्लाई कैसे करेंगे? अभी मैं निकाल रहा था कॉस 120 की वैल्यू, तो मैं चाहूं तो इसको लिखता हूं cos 180 minus 60, cos 180 minus theta, theta यहां पर क्या है? 60। चेंज किसमें होगा? अपने आप में, तो कॉस 60 और कॉस 60 की वैल्यू वन बाई टू, और ये माइनस में आएगा क्योंकि ये सेकेंड क्वाड्रेंट है, तो माइनस वन बाई टू, तो ये 180 माइनस थीटा हो गया। ठीक, अब आप 180 प्लस कर दो, कहां पहुंच जाओगे? थर्ड में। तो अगला फार्मूला 180 प्लस का चेंज किसमें होगा? अपने आप में। कहां पहुंच जाएंगे? थर्ड में। थर्ड में टेन और कॉट पॉजिटिव, टेन ये है, ये पॉजिटिव, कॉट ये है, ये पॉजिटिव, बाकी सब निगेटिव। जैसे मान लिया मुझसे कहा जाता कि साइन 240 डिग्री की वैल्यू बताओ। अब चूंकि हमको तो 0 से 90 के बीच वैल्यू मालूम है और हमसे कहा जाता साइन 240 की वैल्यू बताओ, तो हम इसको लिखते हैं साइन 180 प्लस 60, 180 प्लस थीटा, थीटा यहां पर क्या है? 60, कायम बदलेगा अपने आप में, तो ये साइन 60 होता। किस क्वाड्रेंट में है? आप कहेंगे थर्ड क्वाड्रेंट में, वहां साइन क्या होता है? निगेटिव होता है, तो माइनस और साइन 60 की वैल्यू हम पढ़ चुके हैं रूट थ्री बाई टू, तो ये आपका 180 प्लस थीटा वाला फॉर्मूला हो गया। ठीक है, अगला देखिए अभी ये प्लस माइनस जो ए एस टी सी का लफड़ा है वो अभी हम बताने जा रहे हैं कि होता क्या है और क्यों ऐसा होता है, ठीक है। देखिए 270 मैं नहीं बता रहा हूं, 270 वही होता है जो, या देख लीजिएगा, 270 माइनस थीटा किसमें बदलेगा, 270 ये वाली लाइन है, इस लाइन में चेंज होता है, किसमें होता है, साइन कॉस में, साइन का कॉस में आपस में होता है। तो पहला formula sine 270 minus theta cos 270 minus theta tan 270 minus theta cot 270 minus theta sec 270 minus theta and cosec 270 minus theta. ये आपके छह Trigonometrical Functions हो गए। किसमें बदलेगा, साइन बदलता है कॉस में तो कॉस थीटा, कॉस बदलता है साइन में तो साइन थीटा, टेन बदलता है कॉट में तो कॉट थीटा, कॉट बदलता है टेन में तो टेन थीटा, सेक बदलता है कॉसेक में तो कॉसेक थीटा, और कॉसेक बदलता है सेक में तो सेक थीटा। ठीक है, 270 कहां से कहां तक है, यहां से यहां तक ये वाली जो लाइन है वो 270 की है, और उसमें कुछ भी वैल्यू माइनस कर दोगे, घटा दोगे तो यहां पहुंचोगे, यानी थर्ड में, थर्ड में टेन और कॉट ये दोनों पॉजिटिव होंगे और सब नेगेटिव हो जाएंगे। तो ये आपका 270 माइनस थीटा का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अगला फार्मूला अगर 270 प्लस का होगा तो चेंज तो ऐसा ही होना है जैसे हो रहा है, लेकिन हम प्लस कर देंगे तो कहां पहुंच जाएंगे हम, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ में कॉस और सेक पॉजिटिव होंगे, तो कॉस पॉजिटिव और सेक पॉजिटिव और सब निगेटिव हो जाएंगे। क्यों हो रहे हैं ये भी मैं बता रहा हूं आपको। तो ये 270 प्लस थीटा का फॉर्मूला है, ठीक है। अब अगला देखिए, अगर एंगल निगेटिव दिया हो, अभी हम बता रहे थे भी क्लॉकवाइज एंगल निगेटिव होता है, अगर आपका माइनस में एंगल है माइनस थीटा, तो माइनस थीटा इससे बनाएंगे ना, ये वाली लाइन ऐसे ही, ये माइनस बनेगा ऐसे, किस क्वाड्रेंट में रहोगे, फोर्थ में रहेंगे आप ना, और ये लाइन कौन सी है, जीरो वाली, इसमें कोई चेंज नहीं होता, तो आप माइनस थीटा में कोई चेंज नहीं होगा। तो पहला sine minus theta, cos minus theta, Tan minus theta, cot minus theta, sec minus theta, cosec minus theta. Three four five six बदलेगा किसमें? अपने आप में। ये हो जाएगा साइन थीटा, ये हो जाएगा कॉस थीटा, ये हो जाएगा टेन थीटा, ये हो जाएगा कॉट थीटा, ये हो जाएगा सेक थीटा, ये रहेगा कॉसेक थीटा। कहां पर आप हैं? फोर्थ क्वाड्रेंट में। कॉस और सेक पॉजिटिव, तो कॉस पॉजिटिव, सेक पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। तो ये आपका माइनस थीटा का फार्मूला हो गया, ठीक है। अब जरा दो फार्मूले और, जब बहुत बड़े एंगल होंगे 2000 डिग्री, 10000 डिग्री, तब कैसे आप वैल्यू निकालेंगे समझिएगा। जैसे यहां पर देखिएगा इस एंगल को, मान लिया ये आपका थीटा डिग्री है, ये थीटा है, ये थीटा है। अगर आप इसमें 360 प्लस कर दें तो आप फिर वही पहुंच जाएंगे, 360 दोबारा प्लस कर दें फिर वही पहुंच जाएंगे। आप जितनी बार 360 प्लस करोगे आपको वैल्यू वही मिलेगी। तो फार्मूला बनेगा n into three sixty plus theta, 360 plus theta का बनेगा। लाइन कौन सी है? ये वाली, इसी से एंगल नाप रहे हो ना, तो कोई चेंज नहीं होगा। देखिए पहला sine n into three sixty plus theta, cos n into three sixty plus theta, tan n into three sixty plus theta, cot n into three sixty plus theta, sec n into three sixty plus theta, cosec n into three sixty plus theta. Change कायम होगा अपने आप में, इसमें कोई चेंज नहीं होता है। तो ये कायम चेंज होगा साइन थीटा में, ये होगा कॉस थीटा में, ये होगा टेन थीटा में, कॉट होगा कॉट थीटा में, सेक होगा सेक थीटा में, कॉसेक होगा कॉसेक थीटा में। और हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में हैं इसलिए इसमें कोई भी एंगल, कोई भी साइन चेंज नहीं होगा। अब देखिए कभी-कभी इसका अप्लाई कैसे करेंगे, अप्लाई हम थोड़ी देर बात कर रहे हैं, पहले एक और फॉर्मूला देखिएगा। अब मान लिया आपके पास ये एंगल है माइनस थीटा का, माइनस यहां होता है, ये माइनस थीटा है। आपने इसमें 360 प्लस कर दिया तो वहीं रहेंगे, इसमें फिर 360 प्लस कर दिया तो वहीं रहेंगे, तो फॉर्मूला हो गया n into three sixty minus theta. चूंकि लाइन कौन सी है, जीरो वाली, 360 वाली, इसमें कोई चेंज नहीं होगा, ये माइनस हो गया। किस क्वाड्रेंट में आप हैं, फोर्थ में, और फोर्थ में कॉस पॉजिटिव और सेक पॉजिटिव और सब नेगेटिव होते हैं। इसको अप्लाई करके हम बताते हैं कैसे अप्लाई करना है। देखिए, जब बहुत बड़ा एंगल होता है, मान लिया 360 सिक्सटी इंटू फाइव, मान लिया हमने आपसे कहा कि साइन 1860 की वैल्यू बताओ। अब इसको 180 प्लस 180 प्लस 180 प्लस तो 10 बार करना पड़ेगा। तो आपने इसको क्या किया, इसको 360 से मल्टीप्लाई किया, तो हमने 5 इंटू थ्री सिक्सटी किया <coughs> तो इसमें 1800 आएगा और प्लस 60, तो sine n into three sixty plus theta इसमें बदलेगा अपने आप में, तो साइन 60 और साइन 60 वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू। तो इस प्रकार से इसको अप्लाई करेंगे। जैसे मैंने आपसे कहा कि साइन 1740 की वैल्यू बताओ, तो आप कहेंगे भाई इसको लिखेंगे 5 इंटू थ्री सिक्सटी, ये हो जाएगा 1800 और माइनस का 60 करना पड़ेगा तभी तो आएगा 1740। तो ये फिर साइन 60 आएगा और चूंकि ये फोर्थ क्वाड्रेंट होगा निगेटिव, तो ये minus root three by two होगा। तो ये इस फॉर्मूले को अप्लाई करने का मेथड होता है। तो ये तो फार्मूले हुए। अब यहां पर जो एएसटीसी का लफड़ा है कि all positive sine cos positive, ये होता क्यों है, इसका कारण क्या है, जरा उसे समझ लीजिएगा। ये प्लस माइनस हो क्यों रहा है, देखिए ध्यान से। हमने क्लास नाइन्थ और टेंथ में ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है, वहां पर तीन Trigonometrical Functions पढ़ाए जाते हैं, साइन, कॉस और टेन, और तीन उनके रेसिप्रोकल पढ़ाए जाते हैं। देखिए हमने पढ़ा है कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है, समकोण त्रिभुज, जिसमें 90 डिग्री के सामने को हम हाइपोटेन्यूज कहते हैं, हिंदी में इसको कर्ण कहा जाता है। मैं बार बार एच का, एच की बात करूंगा, हिंदी में समझ लीजिए कर्ण है ये। जिस एंगल की हम बात करते हैं वो परपेंडिकुलर होता है, लंब, और तीसरा बी बेस होता है, आधार। तो हमने पढ़ा है कि sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse, और tan theta is equal to base upon perpendicular upon base. ये हमने तीन पढ़े हैं। रेस्ट इन ते तीन के उल्टे होते हैं। साइन का उल्टा cosec, one upon cosec theta, cos का उल्टा वन अपान सेक थीटा, और टेन का उल्टा वन अपान कॉट थीटा।
ये पी और एच का मतलब यहां लिखा हुआ है हिंदी में, उसे समझ लीजिएगा। अब जरा समझिएगा ये एएसटीसी का लफड़ा क्या है। देखिए, अगर आपको फर्स्ट क्वाड्रेंट के बारे में बात करें और फर्स्ट क्वाड्रेंट में कोई एंगल बनाना आप चाहते हैं तो एंगल हमेशा ऐसे बनाओगे ना। अच्छा, ये प्लस एक्स एक्सिस है, ये माइनस एक्स एक्सिस है, ये प्लस वाई एक्सिस है, ये माइनस वाई एक्सिस है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में एंगल ऐसे बनाएंगे आप, ये एंगल बना हुआ है, देखो ये आपका हाइपोटेन्यूज है, ये आपका परपेंडिकुलर है, ये आपका बेस है। अगर ध्यान से देखें तो परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ प्लस, बेस इधर की ओर जा रहा है, इधर की तरफ प्लस, तो बी, पी और एच तीनों प्लस में आ रहे हैं, इसलिए चाहे पी अपान एच लिखो, चाहे बी अपान एच, चाहे पी अपान बी, वैल्यू सभी पॉजिटिव आएंगे, इसीलिए यहां पर कहा जाता है ऑल पॉजिटिव। अगर मैं सेकेंड क्वाड्रेंट के बारे में बात करूं तो सेकेंड में एंगल ऐसे बनाया जाता है, ये सेकेंड का एंगल है, इसमें साफ साफ दिख रहा है ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेन्यूज, ये बेस, और बेस इधर की तरफ आ रहा है, बेस निगेटिव हो गया। अब जिसके जिसके पास बेस होगा वो निगेटिव हो जाएगा। साइन के पास पी और एच होता है, साइन के पास पी और एच होता है, तो यहां पर साइन जो होता है वो पॉजिटिव होता है क्योंकि बेस उसके पास नहीं है। कॉसेक पॉजिटिव होता है, लेकिन चाहे हम टेन ले लें, चाहे हम कॉस ले लें, चाहे हम सेक ले लें, चाहे हम कॉसेक ले लें, सब में बेस आ रहा है, इसलिए वो निगेटिव होता है। ये रीजन उसका होता है। यहां पर देखिए, जैसे यहां हम एंगल बनाएंगे तो ये माइनस इधर थीटा बनाएंगे, ये परपेंडिकुलर होगा। अब देखो यहां बेस इधर की तरफ निगेटिव, परपेंडिकुलर नीचे की तरफ निगेटिव, जिसके पास पी और बी दोनों होंगे, निगेटिव अपान निगेटिव वो प्लस हो जाएगा। टेन के पास होता है पी अपान बी, पी भी निगेटिव और बी भी निगेटिव, इसीलिए टेन पॉजिटिव आ जाता है और कॉट भी पॉजिटिव होता है। साइन के पास केवल पी होता है इसलिए वो निगेटिव होता है, कॉस के पास केवल बी होता है इसलिए वो निगेटिव होता है। इसी प्रकार से जब फोर्थ में बनाते हैं तो फोर्थ में ऐसे एंगल बनता है, ये परपेंड-, यहां परपेंडिकुलर निगेटिव होता है, तो जिसके पास परपेंडिकुलर नहीं है वो पॉजिटिव। कॉस के पास परपेंडिकुलर नहीं होता है इसलिए कॉस और सेक यहां पॉजिटिव होते हैं और निगेटिव होते हैं। तो ये कारण होता है एसटीसी का, इसलिए all positive sine cosec tan cot ये बताया जाता है। तो ये हमने कुछ फार्मूले बताए। In next video I will discuss about the exercise. Okay, thank you.